कानपुर देहात में एक बार फिर बिजली विभाग की लापरवाही से किसान की मौत हो गई। गांव में घर के बगल में हैंडपंप से पानी भरने गए किसान के ऊपर हाई वोल्टेज की 11000 लाइन टूटकर गिरने से किसान की दबकर मौके पर ही मौत हो गई। ग्रामीणों का कहना है कि बिजली विभाग और अधिकारियों से लगातार शिकायत के बाद भी ये लाइनें नहीं बदली गई, जिस वजह से तार टूटने से कईयों की मौतें भी हो चुकी है।
अमराहट थाना क्षेत्र के करियापुर गांव में रामस्वरूप अपने परिवार के साथ रहता था और किसानी कर अपने परिवार का पालन पोषण कर रहा था। आज दोपहर जब वो घर के बगल में लगे हैंडपंप से भारी पानी भरने गया तो उसके ऊपर 11000 वोल्टेज की लाइन टूट कर गिर गई, जिससे चिपक कर उसकी मौके पर ही मौत हो गई। इस घटना से ग्रामीणों में हड़कंप मच गया और ग्रामीण बिजली विभाग पर लापरवाही का आरोप लगा रहे हैं। रामस्वरूप की मौत की खबर लगते ही गांव में लोगों का तांता लग गया। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि गांव में जो बिजली की हाई वोल्टेज लाइन निकली है वो जर्जर हालत में है। कई बार बिजली विभाग के अधिकारियों को शिकायत भी की गई, पर कोई सुनवाई नहीं हुई। बिजली विभाग की लापरवाही से गांव में कई और मौतें हो चुकी हैं, जानवर भी चिपक कर मर चुके हैं। वहीं मृतक अपने परिवार का अकेला ही सहारा था, जिसके दो छोटे छोटे बच्चे हैं। घटना की सूचना देने के बाद भी कोई आला अधिकारी या बिजली विभाग का कर्मचारी घटनास्थल पर नहीं पहुंच सका। परिजनों की मांग है कि परिवार के पालन पोषण के लिए जिला प्रशासन कुछ राहत दे दे।
अरे हमारा भाई पानी हैंड पंप भरने आया था यहाँ पर तो ये तार वार सड़े हैं, ग्यारह हज़ार लाइन टूट गई, उसमें वो करंट लगा, चपक गया। तो लोग बागों ने देखा, दौड़े दौड़े जब तक वो ऑन स्पॉट ख़त्म हो गया वहाँ पे। और कई एक बार यहाँ हम लोग सूचना कर चुके हैं थाने में भी, और वहाँ ये लाइन वालों को ये हमारे यहाँ लाइन बहुत ही ख़राब है, सड़ी और बहुत ही घटिया तार है यहाँ पर।
कानपुर से रजा मोहम्मद की रिपोर्ट।